हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI foundation classes में। तो यहाँ पे देखिए ITI employability skills first year का ओरिजिनल जो पेपर है वो मैं डिस्कस करूँगा, आप लोग वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा। हालांकि देखिए ये जो पेपर है ये फर्स्ट ईयर का है, बट सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स को भी मैं बताना चाहूँगा कि आईटीआई फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में दोनों में ही जो Employability Skills का सिलेबस है वो ऑलमोस्ट कॉमन है। बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो कॉमन हैं, तो सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो ये चीज़ ज़रूर ध्यान दें कि आईटीआई फर्स्ट ईयर के क्वेश्चंस जहाँ कहीं पर भी उनको मिले उन क्वेश्चंस को वो ज़रूर पढ़ते रहें, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हैं फर्स्ट ईयर के बट सेकेंड ईयर में भी पूछे जाते हैं। तो चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, वह शब्द जो अचानक और मजबूत भावना व्यक्त करता है, मजबूत भावना और अचानक, ठीक है, उसे बोलते हैं इंटरजेक्शन, विस्मयादिबोधक। विस्मयादिबोधक मतलब जो सडनली कोई एक्सप्रेशंस हो, सडन एक्सप्रेशंस, उनको व्यक्त करने के लिए प्रयोग किया जाता है, उनको बोलते हैं विस्मयादिबोधक। इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है आपका, इंग्लिश के जो चैप्टर है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में, वहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जांच करते समय ग्राहक के खाली स्थान पर ध्यान देना भी महत्वपूर्ण है। जांच करते समय जो कस्टमर है उसकी बॉडी लैंग्वेज पर भी हमें ध्यान देना चाहिए। बॉडी लैंग्वेज से बहुत सारी चीज़ें समझ में आती है, और बॉडी लैंग्वेज का मतलब यहाँ पे ये है कि वो किस तरीके से खड़ा है, क्या उसके हाव भाव हैं, ठीक है, वो इंटरेस्टेड है या नहीं है, तो उन चीज़ों से हमें पता चल जाता है। तो इस चीज़ पे भी हमें ध्यान देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, कार्डिनल नंबर कौन सा है? देखिए यार यहाँ पे इजीली जो है आप लोग समझ पा रहे हो, ये तीनों जो नंबर है वो रोमन संख्या है, रोमन नंबर है। कार्डिनल नंबर जो आप लोग बचपन से पढ़ते आए हो कार्डिनल नंबर है, तो टेन जो है यहाँ पे कार्डिनल नंबर है, ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है एमएस वर्ड में किसी वर्ड फाइल को सेव करने के लिए, सेव करने के लिए बच्चा बच्चा जानता है कि कंट्रोल प्लस एस का हम उपयोग करते हैं। फाइल को सेव करना, सेव करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? कंट्रोल प्लस एस, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मौखिक संचार का कौन सा लाभ नहीं है? मौखिक संचार जो है ना, मौखिक संचार को आप फ्यूचर के लिए रिकॉर्ड करके नहीं रख सकते। जैसे मान लो रिटर्न जो है उसको तो अपन क्या कर सकते हैं, ठीक है, लिख कर रख सकते हैं। मौखिक संचार को आप लंबे समय तक रख नहीं सकते, राइट। अब आप कहोगे कि यार हम सर रिकॉर्ड करके रख लेंगे, तो हर जगह रिकॉर्ड थोड़ी करोगे आप। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा option A, it is for record, ठीक है, ये इसका लाभ नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न स्तर की भाषा को मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं, ये सभी को पता है। जो कंप्यूटर्स वगैरह में प्रयोग करते हैं वो लो लेवल लैंग्वेज, उसे हम मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कम्युनिकेशन जिसमें शब्दों के उपयोग के बिना सूचना का आदान प्रदान शामिल है। ऐसा संचार, ऐसा कम्युनिकेशन संचार मतलब मैसेज को एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाना, ठीक है, जिसमें शब्दों का उपयोग बिना सूचना के आदान प्रदान शामिल है, उसे कहते हैं, उसे कहते हैं दोस्तों नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। उसे क्या कहते हैं? Non verbal communication. Option B इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है, एक व्यक्ति के रूप में आपके पास मौजूद क्षमताएं और गुण हैं जो आपको जीवन और कैरियर में अच्छी तरह से बढ़ने में मदद करते हैं, उसे कहते हैं दोस्तों पर्सनल स्ट्रेंथ। क्या कहेंगे? पर्सनल स्ट्रेंथ। जो आपकी क्षमताएं हैं और जो आपकी स्ट्रेंथ है, क्षमताएं मतलब आपकी ताकत, उसी को हम स्ट्रेंथ बोलते हैं, व्यक्तिगत ताकत, पर्सनल स्ट्रेंथ बोलते हैं, ऑप्शन सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन सा कारक लोगों को मोटिवेट करने में मदद करता है? कौन सा ऐसा कारक है जो लोगों को मोटिवेट करने में मदद करता है? तो गाइस राइट आंसर हो जाएगा लेक ऑफ नर्वसनेस, घबराहट न होना। देखो समझिएगा, घबराहट नहीं होगी तो वो मोटिवेट करेगा, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, कंप्यूटर नेटवर्क जो एक क्षेत्रीय, राष्ट्रीय और वैश्विक स्तर तक फैला हुआ है, वैश्विक स्तर तक फैला हुआ है गाइस, उसको हम बोलते हैं W N, wide area network. एक होता है लोकल एरिया नेटवर्क जो अपने लोकल क्षेत्र तक फैला हुआ है, एक अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक क्षेत्र तक फैला हुआ है, वो कहलाता है wide area network. Full form होती है इसकी वाइड एरिया नेटवर्क। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है ऑड शब्द चुने। ऑड मतलब जैसे चार शब्द दिए हुए, चारों में से कोई एक शब्द ऐसा होगा जो अलग हटके होगा और तीन शब्द जो हैं वो सिमिलर टाइप के होंगे। तो यार यहाँ पे देखो सॉरी जो है, थैंक्स और प्लीज़, ये सब हम संचार में प्रयोग में लेते हैं। पेपर जो है वो बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो राइट आंसर जाएगा इसका पेपर, ये ओड है, विषम है, इन तीनों से हटके है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जब हम किसी नए शहर में जाते हैं तो इनमें से कौन सा खर्च होता है? नए शहर में जाएंगे तो ऑब्वियसली देखो यार यहाँ पे एक आवास का किराया हमें लेना पड़ेगा। तुरंत ऐसा तो है नहीं है कि आप करोड़पति और वहाँ जाके जो है एक बढ़िया सी करोड़ रुपए का बंगला खरीद लोगे। किराया आपको देना पड़ेगा, किराया आप लोगों को वहाँ पे किराया जो है वो वहन करना ही पड़ेगा। तो नए शहर में जाने पर जो खर्चा है वो यही है, ठीक है। बाकी देखो किताबें खरीदना, ये कोई ज़रूरी नहीं है, जूते खरीदना, ठीक है, नए कपड़े खरीदना, ये सब तो ठीक है, नॉर्मल चीज़ें हैं। बट नए शहर में आप रहने जा रहे हो तो वहाँ पे रेंट ऑफ एन अकोमोडेशन, एक आवास का किराया आपको चुकाना पड़ सकता है। नेक्स्ट है रिक्त स्थान में उचित सर्वनाम भरे। She made this cake for अच्छा देखो समझना, उसने केक बनाया, She made this cake herself, उसने स्वयं ने बनाया। सी, सी जो लड़की है उसके लिए हर का उपयोग होता है और खुद ने बनाया तो फिर हर सेल्फ आएगा, ठीक है। तो she made this cake herself, option D इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है एसएमएस भाषा में A S A P, S M S वगैरह करते हो आप लोग भी जो है अपनी सेटिंग वगैरह को या अपने फ्रेंड्स को क्या करते होंगे, एसएमएस करते होंगे, मैसेजेस। वहाँ पे देखो यार ये मीनिंग आपको पता होना चाहिए, ठीक है। नहीं पता तो पता कर लो। कभी कभार क्या होता है सामने से ऐसा मैसेज आ जाता है, अगर आप लोग समझोगे नहीं इसका अर्थ तो फिर आपका जो है नुकसान हो सकता है वहाँ पे। तो यहाँ पे ए एस ए पी का मतलब होता है एज सून एज पॉसिबल, जितना हो सके उतना जल्दी, ठीक है। हिंदी में इसका मतलब होता है जितना हो सके उतना जल्दी, as soon as possible, right. Option C इसका करेक्ट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखूं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर उपयोगकर्ताओं को वेब पेज खोजने, एक्सेस करने में सक्षम करने के लिए उपयोग किया जाने वाला एक सॉफ्टवेयर जो है वो है गाइस वेब ब्राउजर। देखो समझना, वेब पेज खोजने के लिए वेब ब्राउजर, वेब पेज खोजने के लिए वेब ब्राउजर, ठीक है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ऐसे गुण हैं जिन्हें नकारात्मक माना जाता है, जिन पर काम करने की आवश्यकता है। यस, ऐसे गुण, ऐसी क्वालिटीज जो नेगेटिव है अपने अंदर, जिनके ऊपर काम करने की आवश्यकता है, जिनको सुधारने की आवश्यकता है, उनको बोलते हैं दोस्तों पर्सनल वीकनेस, व्यक्तिगत कमजोरी। उनको क्या कहते हैं? व्यक्तिगत कमजोरी। तो हमें भी अपने जीवन में अपनी जो कमजोरियां हैं उनको समझना चाहिए, उनको जानना चाहिए और उनके ऊपर काम करना चाहिए। देखो साफ-साफ लिखा हुआ है जिन पर हमें काम करने की आवश्यकता होती है, तो जो भी पर्सनल वीकनेस है उनके ऊपर हमें काम करने की आवश्यकता होती है। तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन सी, व्यक्तिगत कमजोरियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसके बाद में, कौन एक सर्च इंजन है? तो ये तो यार आप लोगों को पता ही होगा, गूगल जो है वो एक सर्च इंजन है, ठीक है, गूगल जो है सर्च इंजन है। नेक्स्ट देखो, लघु उद्योग की तुलना में बड़े पैमाने पर व्यवसाय की आवश्यकता। हाँ, लघु उद्योग की तुलना में बड़े पैमाने पे जो है आपको उद्योग की आवश्यकता है, तो वहाँ पे वो मोर नंबर ऑफ पर्सन की आवश्यकता होगी, अधिक व्यक्तियों की आपको आवश्यकता होगी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सफल लोग असफलता को कैसे संभालते हैं? सफल लोग जो है वो असफलता को ऐसे संभालते हैं कि वो अपनी गलतियों से सीखते हैं। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने भी दोस्तों सक्सेसफुल पर्सन्स हैं ऐसा नहीं कि वो गलतियां नहीं करते, वो भी अपने जैसे टपोरियों की जैसी गलतियां करते हैं, बट वो अपनी गलतियों से सीखते हैं और वो गलतियां दोबारा नहीं करते, राइट। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा कि वे अपनी गलतियों से सीखते हैं, राइट। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, वो अपनी गलतियों से सीखते हैं। चलो बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समस्या समाधान प्रक्रिया में समाधान का चयन करने के बाद आगे क्या करना चाहिए? हाँ यार, समाधान का चयन करने के बाद समाधान को लागू करना चाहिए। आपको पता चल गया कि आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, अब आपको समाधान ये पता चल गया कि आपको जैसे मान लो सपोज that exercise करनी है, आपको फिटनेस बनाना है, तो उसको लागू करना चाहिए। जब आपको चीज़ का पता चल जाए तो उसके बाद में उसको क्या करना चाहिए, लागू। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा, समाधान को लागू करें। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किसी कार्य में किए जाने वाले कर्तव्यों और जिम्मेदारियों को लिखित विवरण, उसको बोलते हैं नौकरी का विवरण। क्या बोलते हैं दोस्तों? नौकरी का विवरण। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ग्राहकों की ज़रूरतों की पहचान करने का सबसे अच्छा तरीका उनसे बात करें और सर्वे करें, उनसे बात करें और सर्वे करें। इजी सा क्वेश्चन है। कोई भी ग्राहक है, कस्टमर है, उसकी क्या ज़रूरत है, उसके लिए उसका सर्वे करें और बात करें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और question number twenty three, entry level job का क्या मतलब है? एंट्री लेवल जॉब का मतलब है ये एक शुरुआती या जूनियर स्तर की नौकरी है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, यह शुरुआती और जूनियर स्तर की नौकरी है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस पेंट में कौन सा एक्सटेंशन सपोर्ट नहीं है? एम एस पेंट जो होता है, पेंट जो होता है ना, एम एस पेंट, उसके अंदर देखो dot D O C documents save नहीं कर सकते, डॉक्यूमेंट्स बनकर डॉक्यूमेंट सेव नहीं होंगे, इसमें डॉक्यूमेंट नहीं बनते, ठीक है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आर्थिक विकास में उद्यमी की भूमिका क्या है? अब उद्यमी क्या करता है? प्रति व्यक्ति आय में सुधार। यार उद्यमी मतलब बिजनेसमैन, एंटरप्रेन्योर। एंटरप्रेन्योर क्या करता है? बिजनेस करता है, बढ़िया इनकम जनरेट करता है, तो उससे क्या होगा? प्रति व्यक्ति आय में सुधार होगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। तो ये 25 क्वेश्चन थे employability skills ITI first year के क्वेश्चंस थे, बट आईटीआई सेकेंड ईयर में भी ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।